तो आज शेयर करूंगा आपके साथ में Chicken Black Bean Sauce की रेसिपी। इसको किस तरीके से बनाया जाता है वो एक एक चीज़ मैं आपके साथ में शेयर करूंगा। आपको वीडियो को पूरा देखना है और अगर आप चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर बताना कि आपको आज की ये रेसिपी कैसी लगी। तो चलो करते हैं स्टार्ट। तो सबसे पहले मैंने लिया है chicken बोनलेस। इसको मैंने जो है 300 ग्राम लिया है, साफ़ करके अच्छे से काट लिया है। उसके बाद उसमें डालेंगे नमक और उसके बाद डालेंगे ब्लैक पेपर, उसके बाद डालेंगे chicken एरोमेटिक पाउडर, उसके बाद जो है अंडे डालेंगे। तो अंडे हमने पहले घोल के रखे थे तो इसको डाल देंगे। और उसके बाद जो है इसमें ऐड करेंगे थोड़ा सा एक चम्मच कॉर्नफ्लोर और हाफ चम्मच हम इसमें डालेंगे मैदा। तो इसको जो है हमें अच्छे से मिला लेना है इस सब के साथ में। और उसके बाद जो है हम ऐड करेंगे इसमें थोड़ा सा पानी। तो इसको हमें इस तरीके से जो है अच्छे से मिला लेना है और इसको जो है पाँच से दस मिनट के लिए हमें मैग्नेशन में रखना है। जैसे पाँच दस मिनट हो जाए उसके बाद जो है हमें तेल को मीडियम हाई गरम कर लेना है। उसके बाद हमें सारे पकोड़े इसके ऊपर डाल देना है और इसको हमें इस तरीके से फ्राई करना है। तो जैसे हमारे पकोड़े अच्छे से फ्राई हो जाए तो हमें इसको निकाल देना है। तो इस तरीके से जो है हमने पकोड़े बना लिया है। उसके बाद जो है हमने एक पैन लिया है, उसमें डाला है एक स्पून कुकिंग ऑयल। उसके बाद जो है एक स्पून डाला है चॉप करा हुआ गार्लिक। और उसके बाद जो है हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ा सा एक फोर्थ चम्मच चॉप करा हुआ अदरक। उसके बाद जो है हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ा सा चॉप करी हुई मिर्ची। उसके बाद जो है सेली पत्ते चॉप करके डालेंगे, चॉप करा हुआ प्याज डालेंगे एक से डेढ़ स्पून। और इसको हमें अच्छे से सोते करना है इस तरीके से। तो जैसे हमारा ये सारी चीज़ें अच्छे से सोते हो जाए उसके बाद जो है हमें इसमें ऐड करना है ब्लैक बीन। ब्लैक बीन हमने पहले चॉप करके रख दिया था तो उसको ऐड करेंगे और इसको भी इसके साथ में अच्छे से भून लेंगे। और उसके बाद जो है हम इसमें ऐड करेंगे रेड चिल्ली पेस्ट एक चम्मच, इसको भी हमें इसके साथ में डाल देना है। उसके बाद डालेंगे ओस्टर सॉस एक फोर टीस्पून। उसके बाद डालेंगे थोड़ा सा सिसमी ऑयल। उसके बाद जो है हमें इसको ऐड करेंगे नमक स्वाद अनुसार। उसके बाद डालेंगे ब्लैक पेपर एक फोर टी स्पून। उसके बाद डालेंगे एक स्पून chicken एरोमेटिक पाउडर और इसको जो है हम इसके साथ में घुमा लेंगे। उसके बाद जो है हमें इसमें डालना है डार्क सोया सॉस और इसको हम इस तरीके से मिला लेंगे और इसको अच्छे से इसके साथ में पका लेंगे। उसके बाद जो है हम डालेंगे इसमें chicken का स्टॉक। अगर आपके पास chicken का स्टॉक नहीं है तो यहाँ पर जो है आप पानी भी ऐड कर सकते हो। तो हम जो है इसको बना रहे हैं ग्रेवी में। अगर आप ग्रेवी में पसंद नहीं है, उसके बाद जो है हम डालेंगे रेड येलो शिमला मिर्च और ग्रीन, और इसको भी हम इसके साथ में अच्छे से पकाएंगे। तो यहाँ पे जो है हम डालेंगे हरा प्याज और उसके बाद जो है हम इसको अच्छे से पका लेंगे। तो इस तरीके से जो है हमें अच्छे से पका लेना है। उसके बाद जो है हम इसमें डालेंगे कॉर्नफ्लोर। तो इस तरीके से जो है हमने कॉर्नफ्लोर डाल दिया है। उसके बाद लास्ट में हम ऐड करेंगे जो हमने chicken के पकोड़े बनाए थे उसको। तो ये जो है काफ़ी अच्छा बनकर तैयार हो गया है। गार्निशिंग में डालेंगे थोड़ा सा चॉप करा हुआ हरा प्याज और ऊपर से डालेंगे चिल्ली रोगन और इसको जो है हम इस तरीके से सर्व कर देंगे। तो ये जो है हमारा chicken black bean sauce तैयार है। अगर आप इसको ग्रेवी में नहीं पसंद है तो आप इसको ड्राई भी बना सकते हो। तो ये जो है आप चावल के साथ, रोटी के साथ सर्व कर सकते हो। तो आज के लिए इतना ही। एक बार फिर मिलूँगा नई रेसिपी के साथ। धन्यवाद।